हेलो दोस्तों, मैं ऋषि आनंद आप लोगों का स्वागत करता हूं मेरे ऑफिशियल YouTube channel पे जिसका नाम है Vedic Ganit. तो दोस्तों ये quantum cat by Sarvesh k Verma solution series 11 चल रही है और इस सीरीज में आपको number system का सॉल्यूशन देखने को मिलने वाला है। और ये अभी आपका लेवल वन शुरू हुआ है और ये लेवल वन का आपको पार्ट थर्ड है। और यहाँ पर जो आपको इस पार्ट में आपको क्वेश्चन नंबर 11 से लेकर क्वेश्चन नंबर 15 तक के सॉल्यूशन देखने को मिलने वाले हैं। और ये मैं कौन सी बुक की करवा रहा हूँ, ये आपको एक क्वांटि Quantum Cat book है जो कि Sarvesh k Verma की है बुक। उसी बुक का आपको यहाँ पे सॉल्यूशन देखने को मिलने वाला है। काफ़ी अच्छी बुक है। अगर आप कैट का प्रिपरेशन करें या फिर आपका जैट का एग्जामिनेशन हो गया या फिर आई ए एफ टी हो गया या फिर स्नैप का एग्जामिनेशन या सी मैट हो गया, कोई भी मैनेजमेंट एंट्रेंस एग्जामिनेशन हो गया ना, तो उसके लिए बुक काफ़ी ज़्यादा यूजफुल है। साथ ही साथ अगर आप ssc cgl का प्रिपरेशन कर रहे हो ना, तो उनके लिए भी ये बुक काफ़ी ज़्यादा यूजफुल है। तो अगर देखा जाए तो ये वीडियो भी बहुत ज़्यादा यूजफुल है उनके लिए जो इनमें से किसी भी एग्जामिनेशन का अगर वो प्रिपरेशन कर रहे हैं तो। काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये आपका number system. ये एक तरह से बोलो तो ये मैथ्स का आपको बेस हो गया। अगर आप ये जानते हो तब जाके आगे चल के और भी जितने आपको चैप्टर्स है ना वो उसमें आपको फिर दिक्कत नहीं आती अगर आप इसकी अच्छी सी जानकारी रखते हो तो। ठीक है, तो आ, इस वीडियो का अगर आपको पीडीएफ फॉर्मेट चाहिए होगा तो उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। साथ ही साथ जो मेरा टेलीग्राम का जो ग्रुप है और जो मेरा व्हाट्सएप का ग्रुप है वहाँ पे मैं डाल देता हूँ, तो वहाँ से भी आपको प्राप्त हो जाएगा। ठीक है, और इन दोनों का लिंक, व्हाट्सएप का लिंक और जो टेलीग्राम का जो लिंक है उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप वहाँ से चाहो तो डाउनलोड करके अपने फ्यूचर रेफरेंस के लिए रख सकते हो। ठीक है, तो चलिए लेट नहीं करते हैं, एक एक करके क्वेश्चन लेते हैं और उनका सॉल्यूशन देखते हैं। हाँ, तो दोस्तों पहला सवाल आपके स्क्रीन पर है और पहला और दूसरा आपका साथ में ही है। तो सबसे पहले हम लोग इलेवेंथ नंबर सवाल देख लेते हैं। How many even integers n, that is n is greater than equal to thirteen and smaller than equal to three hundred thirteen are of the form three k plus four where k is an natural number, any natural number. ठीक है, देखिए हमें बताना है यहाँ पे कितने सारे इवन इंटीजर्स होंगे n के। ठीक है, जबकि n की जो वैल्यू है ना आपको 13 से लेके 313 के बीच में आर ऑफ द फॉर्म, जो कि कौन से फॉर्म में आपको थ्री के प्लस फोर के फॉर्म में, वेयर k जो है हमारा कोई भी नेचुरल नंबर है। ठीक है, तो एक चीज यहाँ पे समझ लीजिए, n जो है आपका कितना आपको थ्री के प्लस फोर के बराबर है। तो अगर मैं यहाँ पर इस तरह से लिख सकता हूँ, यहाँ पे आपको थर्टीन लिख लिया is greater than equal to, ये क्या हो जाएगा आपका थ्री के और प्लस में क्या आ जाएगा आपका फोर आ जाएगा, स्मॉलर देन इक्वल टू हो जाएगा आपको तीन सौ तेरह हो जाएगा। ठीक है, अब चलिए एक एक करके लेते हैं। यहाँ पे आ जाएगा आपका thirteen is smaller than equal to three k plus four, ठीक है। और एक यहाँ पे हो जाएगा आपका three k plus four is smaller than equal to तीन सौ तेरह, ठीक है। अब चलिए इसको सब हम सॉल्व करते हैं तो ये फोर इस साइड आ जाएगा और ये नाइन के जो हो जाएगा आपको ग्रेटर देन इक्वल टू हो जाएगा आपको थ्री के, कितने के आपको हो जाएगा बराबर के जो हो जाएगा आपको ग्रेटर देन इक्वल टू कितना हो जाएगा आपको थ्री के बराबर हो जाएगा यहाँ से, ठीक है। और जब इसको सॉल्व करते हैं तो ये आ जाएगा आपका थ्री के और स्मॉलर देन इक्वल टू ये फोर उधर आ गया और ये हो जाएगा आपका तीन सौ नौ। तो के का अगर हम जब वैल्यू निकालने जाएंगे तो स्मॉलर देन इक्वल टू हो जाएगा आपका तीन सौ नौ और नीचे में आ गया तीन और ये आ जाएगा आपको कितना हो जाएगा एक सौ तीन, ठीक है। तो मतलब क्या है कि ये जो बीच वाला जो पार्ट है के वो आपको स्मॉलर देन इक्वल टू हो जाएगा आपको एक सौ तीन and greater than equal to हो जाएगा आपको कितना थ्री के, ठीक है। अब हमसे क्या पूछा गया कि तीन से लेके एक सौ तीन के बीच में कितने सारे आपको इवन इंटीजर्स हैं, ठीक है। इवन इंटीजर्स निकालने तो थ्री के बराबर भी हो सकता है और एक सौ तीन के भी आपको बराबर हो सकता है, कि समझ पा रहे हो, ग्रेटर देन इक्वल टू और स्मॉलर देन इक्वल टू है। तो यहाँ से अगर मैं इवन लेना शुरू करता हूँ तो सबसे पहला जो इवन नंबर होगा, सबसे पहला इवन नंबर कौन सा होगा यहाँ पे आपको फोर होगा और लास्ट का जो इवन ऐसे ही चलते जाएंगे और लास्ट का जो इवन नंबर होगा वो होगा आपको वन हंड्रेड टू होगा। समझ पा रहे होंगे बात को। इवन नंबर सबसे पहला होगा आपको फोर और सबसे जो बड़ा होगा लास्ट वाला होगा आपको एक सौ दो होगा, ठीक है, क्योंकि एक सौ तीन तक ही जाना हमें, ठीक है। तो इनके बीच में जितने भी इवन नंबर्स होंगे ना वो हमको यहाँ पे बताना है। तो कैसे बताएंगे, हमारा लास्ट नंबर है आपको एक सौ दो, ठीक है, फर्स्ट डिजिट है आपको फोर और ये हो जाएगा आपका एन माइनस वन हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर हो जाएगा आपका कितना का डिफरेंस पे आएगा, फोर के बाद जो इवन नंबर आएगा वो आपको सिक्स आएगा, फिर एट आएगा, तो टू के डिफरेंस पे आ रहा था, तो टू हम लोगों ने ले लिया। तो अगर मैं यहाँ से टू कॉमन आउट करता हूँ तो ये आ जाएगा आपको कितना फिफ्टी वन और ये हो गया आपको टू और प्लस में क्या हो जाएगा एन माइनस वन हो जाएगा। तो वन और ये एन इज इक्वल टू कितना आ जाएगा यहाँ से आपको फिफ्टी आ जाएगा, एन बराबर कितना हो गया फिफ्टी। तो मतलब फिफ्टी इवन इंटीजर्स है आपको यहाँ से आपको थ्री से लेके एक सौ तीन के बीच में, ठीक है। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाना चाहिए हमारा, सी ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ से आपका करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है बात यहाँ तक, समझ गए इस सवाल को, ठीक है। अब देखिए इसी से जो रिलेटेड आपका बारहवां क्वेश्चन था वो ये था कि in the above question the number of the values of n which are odd, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर अभी जो आपने सवाल बनाया इलेवेंथ नंबर, उसमें क्या बोला गया था आपसे इवन नंबर पूछा गया था, ठीक है। अब जो आपसे पूछा जा रहा है कि ऑड नंबर कितने होंगे आपको, कहाँ से कहाँ तक, तीन से लेके एक सौ तीन के बीच में। तो सबसे पहला जो ऑड टर्म हो जाएगा आपका तीन हो जाएगा, तीन के बाद कहाँ चला जाएगा आपका पाँच चला जाएगा, पाँच के बाद आ जाएगा आपका सात, और यूं ही ये चलता जाएगा और ये कहाँ तक जाएगा आपको एक सौ तीन तक जाएगा, ठीक है। चलिए एपी का फॉर्मूला लगा लेते हैं, टी एन एथ नंबर का जो फॉर्मूला होता है वही हमने यहाँ पे अप्लाई किया था, वही फिर से लगाते हैं यहाँ पे। ये हो जाएगा आपका एक सौ तीन हो गया और यहाँ पर आ जाएगा आपका सबसे पहला नंबर कितना तीन है, अब प्लस में कितना हो जाएगा एन माइनस वन और डिफरेंस कितने का है दो का है। क्लियर है बात, दो का कितना आपको डिफरेंस है। तो अगर आप देखोगे तो यहाँ पे हो जाएगा एन माइनस वन और ये हो जाएगा एक सौ, ये हो जाएगा आपका कितना, फिफ्टी आ जाएगा। क्लियर है, कितना आ जाएगा आपको, फिफ्टी आ जाएगा। तो एन बराबर हो जाएगा आपका कितना, वन आ गया इधर तो हो गया आपको फिफ्टी वन। तो एन की जो वैल्यू हो जाएगी यहाँ पे कितनी हो जाएगी, फिफ्टी वन हो जाएगी। मतलब ऑड नंबर्स कितने सारे हैं आपको, फिफ्टी वन क्या है आपको यहाँ पे ऑड नंबर्स है जो कि तीन से लेकर एक सौ तीन के बीच में है। तो बी ऑप्शन क्या हो जाना चाहिए यहाँ से आपका करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है बात, समझ गए इस सवाल को, ठीक है। तो दोनों ही सवाल आपके यहाँ पे क्या हो गए, सॉल्व हो गए, ठीक है। तो अगला सवाल हम लोग चलिए देखते हैं दूसरा सवाल क्या है। हाँ तो दोस्तों अगला सवाल आपके स्क्रीन पर है और ये सवाल ये है कि if A and B are two odd distinct prime numbers and if A is greater than B then A square minus B square can never be divided by. ठीक है, देखिए यहाँ पर क्या बोला जा रहा है हमसे कि ए और बी क्या है मेरे पास, two odd distinct prime number है, दोनों ऑड हैं आपको और क्या आपको डिस्टिंक्ट प्राइम नंबर है, जिसमें ए क्या आपको बी से बड़ा है। और तो हमसे क्या पूछा जा रहा है कि A square minus B square जो हमारा इक्वेशन है वो आपको किससे डिवाइड नहीं होता, कैन नेवर बी डिवाइडेड। ठीक है, तो अगर हम देखते हैं A square minus B square हमको बोला गया, ठीक है, तो इसको हम तोड़ सकते हैं, इसको क्या लिख सकते हैं, A plus B into A minus B लिख सकते हैं, लिख सकते हैं ये चीज़। अब क्या बोला, two odd distinct prime number है, तो डिस्टिंक्ट क्या है हमारे पास, ये प्राइम नंबर है। तो अगर प्राइम नंबर अगर हम ऑड लेना शुरू करते हैं तो यहाँ पर हमारा ऑड नंबर कौन से शुरू होगा आपको, तीन से शुरू होगा, तीन के बाद हो जाएगा पाँच, पाँच के बाद हो जाएगा आपको सात, फिर जाएगा आपका ग्यारह, ग्यारह के बाद जाएगा आपको तेरह, फिर सत्रह, और यूं ही ये चलता जाएगा। ठीक है, ये सारे के आपको ऑड नंबर्स हो जाएंगे। तो चलिए एक एक करके हम लोग यहाँ पे पुट करके देखते हैं। तो अगर मैं बोलता हूँ कि यहाँ पर और एक कंडीशन दे रखी गई, ए जो आपको बी से बड़ा है, तो हम लोग अगर ए अगर हम बोलते हैं कि ए जो है मेरा इलेवन के बराबर है और बी हमने क्या बोल दिया आपको तीन बोल दिया, ठीक है। तो जब हम इस केस में लेते हैं तो यहाँ पर एक बार जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा आपका फोर्टीन, और एक बार जब घटाएंगे <clears throat> घटाएंगे तो ये हो जाएगा आपका कितना, नौ हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए कोई भी ऑप्शन में जो आपका है जो कि इससे डिवाइड डिवाइड हो पा रहा है, ये नहीं हो पा रहा है ना, जो हमारा आया है वो इन तीनों ऑप्शन में से ए बी सी में से किसी से क्या हो पा रहा है आपका डिवाइड नहीं हो पा रहा। चलिए अब हम लोग कंसीडर करते हैं कि ए जो है, ए अगर हम लोग बोलते हैं थर्टीन के बराबर है और बी हमने बोल दिया कितने के बराबर है, बी अगर हम बोलते हैं फाइव के इक्वल है, ठीक है। तो चलिए एक बार क्या करना हम लोगों को जोड़ना और एक बार घटाना है, अगर इसके अकॉर्डिंग जाते हैं तो, ठीक है। तो एक बार जोड़ेंगे तो ये हो गया आपको अठारह और कितना हो जाएगा आपका आठ हो जाएगा। तो देख लीजिए ऑप्शन में से, इन ऑप्शन में से किसी से डिविजिबल है तो किसी से डिविजिबल नहीं है, तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाना चाहिए हमारा, डी ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है बात, समझ गए इस सवाल को, ठीक है। चलिए अब अगला सवाल देख लिया जाए।
हाँ तो दोस्तों अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर है। इस सवाल में क्या बोला जा रहा है, if P is equal to 101 to the power 100 and Q is equal to 100 to the power 101 then the correct relation is. देखिए हमें क्या बोला गया है कि P की वैल्यू जो है वो 101 टू द पावर 100 है और Q जो है आपको कितना, आपको 100 टू द पावर 101 है। तो इसमें से कौन सा रिलेशन आपका करेक्ट है ये यहाँ पे हमें बताना है। तो देखो एक चीज़ तो है यहाँ पर कि बोला गया हमसे क्या कि ये तो आपका 101 है और टू द पावर कितना बोला गया, 100 बोला गया, और P और Q का हमें क्या बताना है यहाँ पे, रिलेशन बताना है। और Q बराबर कितना बोला गया, 100 टू द पावर कितना हो जाएगा आपका यहाँ पे 101 हो जाएगा। ठीक है, ये चीज़ बोला गया है। तो जब ये चीज़ बोला गया है तो एक काम कर सकते हैं हम लोग यहाँ पे कि हम लोग इसको डिवाइड करते हैं आपको 100 टू द पावर 100 से। ठीक है, अगर मैंने P को भी कितने से डिवाइड मारा, हमने डिवाइड मारा 100 टू द पावर 100 से, और इधर Q को भी हमने डिवाइड मारा कितने से, 100 टू द पावर 100 से। ठीक है, तो अगर आप यहाँ पे देखोगे तो ये हो जाएगा 101 और नीचे में आ जाएगा आपका 100 और पावर आपका क्या हो जाएगा, कॉमन हो जाएगा, तो इसको मैंने यहाँ से 100 लिख लिया। और Q के केस में क्या हो जाएगा आपका, Q के केस में अगर हम देखते हैं तो ये दोनों का आपका क्या है, बेस सेम है, तो पावर क्या हो जाना चाहिए यहाँ पे, पावर क्या हो जाएगा आपका यहाँ से पावर माइनस हो जाएगा, तो पावर कितना हो जाना चाहिए 101 माइनस में क्या कर लेंगे, 100 कर लेंगे। ठीक है, अब देखो यहाँ पर ये आ जाएगा आपका कितना 1.01 का पावर कितना हो गया, 100 हो गया। और यहाँ पर जो आ जाएगा ये आ जाएगा आपका Q का जो वैल्यू आ जाएगा, Q की वैल्यू आ जाएगी आपको 100 टू द पावर कितना हो गया, 1 हो गया। ठीक है, 100 टू द पावर कितना आ गया आपको 1 हो गया। ठीक है, तो अगर आप देखोगे ध्यान से तो यहाँ पर जो होगा आपका Q का जो वैल्यू होगा वो क्या होगा आपको P से ज़्यादा होगा। ठीक है, क्योंकि यहाँ पे आपका डेसिमल आ गया। अब 1 का पावर अगर आप करते जाओगे, 100 पावर लेते जाओगे तो क्या आएगा आपको 1 ही आते जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर जो होगा आपका वो क्या होगा आपका P is smaller than क्या हो जाएगा आपका Q हो जाएगा। ठीक है, तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाना चाहिए हमारा, बी ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है बात, यहाँ तक समझ गए होगे इस सवाल को। ठीक है, चलिए बढ़ा जाए अपना अगला सवाल देख लेते हैं। हाँ तो दोस्तों अगला सवाल आपके स्क्रीन पर है। अगला सवाल ये है कि if k square minus twenty five is an odd integer then which of the following value gives the even number. तो देखिए यहाँ पर हमसे बोला गया है कि के स्क्वायर माइनस ट्वेंटी फाइव क्या आपको ऑड इंटीजर है, तो नीचे जितने भी हमारे पास तीन ऑप्शन दे रखे गए, एक तो आपको k to the power two k minus one है, और दूसरा क्या है three k minus three into two k minus two है, और एक क्या आपको k plus five into k minus five है। तो आपसे क्या पूछा जा रहा है कि इन तीनों ऑप्शन में से आपका कौन सा क्या होना चाहिए, आपका इवन नंबर होना चाहिए, जबकि के स्क्वायर माइनस ट्वेंटी फाइव क्या आपका ऑड इंटीजर है। ठीक है, चलिए इसको सॉल्व करके देख लेते हैं। तो देखिए जो हमको इक्वेशन दे रखा गया वो ये दे रखा गया के स्क्वायर माइनस क्या बोला गया, ट्वेंटी फाइव बोला गया। ठीक है, अब इसको कितना लिख सकते हैं, के प्लस फाइव और क्या लिख लेंगे, के माइनस फाइव लिखेंगे, यही चीज़ लिखेंगे ना। ठीक है, अब एक चीज़ यहाँ पे ध्यान से देखिए, कि के क्या बोला गया आपका कोई ऑड इंटीजर है, ठीक है। ये पूरा जो आपका टर्म है ये क्या आपको ऑड इंटीजर है, ठीक है। तो हम लोग अगर यहाँ पे के का वैल्यू क्या लेना पड़ेगा हमें, और हमसे क्या पूछा गया है कि which of the following is an even number. नीचे जितने दे रखे गए इसमें से कौन सा आपका इवन नंबर है, ये हमसे यहाँ पे पूछा गया, ठीक है। तो देखो के का यहाँ पर जो हमको वैल्यू जो है वो कभी भी हम ले सकते हैं, आपको कितने से ले सकते हैं, आपको फाइव से बड़ा ले सकते हैं, ठीक है। अब जब हमको फाइव से जब बड़ा लेना है तो के की जो शुरुआत होगी वो कहाँ से होगी, वो सिक्स से शुरू होगी, ठीक है। अब देखो एक चीज़ यहाँ पे समझो, यहाँ पर क्या बोला गया कि ये पूरा टर्म जो है ना, ये पूरा टर्म क्या आपको ऑड इंटीजर है। तो ये ऑड इंटीजर कब हो सकता है, ये ऑड इंटीजर तभी हो सकता है जब आप के की वैल्यू जो है आपको क्या लेना पड़ेगा, यहाँ पे इवन लेना पड़ेगा, तब जाके ये जो पूरा इक्वेशन है के स्क्वायर माइनस ट्वेंटी फाइव ये क्या आएगा आपका ऑड इंटीजर आएगा, ठीक है। जैसे अगर मान लो हम k is equal to six लेते हैं तो ये कितना हो जाएगा आपका k is equal to six अगर हम लेके चलते हैं तो ये हो जाएगा आपका इलेवन और ये कितना हो जाएगा आपका इलेवन वन, ठीक है। तो ये क्या आ रहा है आपको ऑड आ रहा है, ठीक है। अगर मैं सेवन ले लेता हूँ, सपोज करो सेवन ले लेता हूँ, तो इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी आपको, ये हो जाएगा आपका बारह हो जाएगा और ये कितना हो जाएगा दो, ये क्या आ गया आपको इवन। तो इवन वाला टर्म हमको लेना ही नहीं, तो इसका मतलब सेवन हम नहीं लेंगे, तो हम क्या लेंगे फिर इसके बाद आठ ले लेंगे। तो ये हो जाएगा आठ पाँच कितना हो जाना चाहिए आपको तेरह हो जाना चाहिए और ये कितना हो जाएगा आपका दो हो जाएगा, ठीक है, सॉरी ये तीन हो जाएगा, ठीक है, ये कितना हो जाएगा थ्री हो जाएगा। तो अभी इसको मल्टीप्लाई करो तो ये भी क्या आएगा आपका ऑड ही आएगा। तो इसका मतलब क्या है कि हमें यहाँ पे जो भी टर्म लेना होगा वो क्या लेना पड़ेगा आपको इवन लेना पड़ेगा, ठीक है। तो चलिए हम k is equal to six ही लेके चलते हैं, k is equal to six ही लेके चले, मिनिमम लेके चल रहे हैं, ठीक है। तो k इज इक्वल टू जब सिक्स लेके चलते हैं तो यहाँ पर कितना आ जाएगा, फर्स्ट वाला अगर हम देखते हैं तो फर्स्ट वाला कितना हो जाएगा आपका, फर्स्ट हो जाएगा आपको यहाँ पे आ, पहला वाला अगर टर्म लेते हैं तो ये हो जाएगा सिक्स टू दी पावर, ये हो जाएगा सिक्स टू दी पावर छः दो बारह और ये बारह माइनस एक इलेवन। तो देखो सिक्स टू दी पावर कितना हो जाएगा इलेवन हो जाएगा पहला वाला, अगर हम k is equal to six लेके चल रहे हैं तो ये क्या देगा आपको इवन देगा, ठीक है। ये क्या दिया आपको इवन दिया, ठीक है। अब दूसरा वाला देखते हैं, दूसरा वाला क्या बोला जा रहा है, थ्री के माइनस थ्री या टू के माइनस टू है, तो ये हो जाएगा छः दिया अठारह, अठारह में से दो गया तो कितना हो गया आपका पंद्रह, और ये कितना हो जाएगा छः दूनी बारह, बारह में से ये क्या आपका आपको दो हो गया। ये भी क्या दिया आपको इवन दिया, लेकिन अभी अभी हमने ये वाला चीज़ निकाला है, ये क्या देगा इवन, जब भी लेंगे तो ये वाला हमको क्या देगा ऑड देगा, इवन नहीं देगा। लेकिन हमसे क्या पूछा जा रहा है इवन नंबर, ठीक है, कौन सा हमको यहाँ पे इवन नंबर देता है इन तीनों में से। तो यहाँ पर दो लोग क्या दे रहे हैं आपको इवन नंबर दे रहे हैं, तो एग्जैक्टली क्या होना चाहिए, एग्जैक्टली आपको टू होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका डी ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ से करेक्ट हो जाएगा।
क्लियर है बात, समझ गए होगे इस सवाल को, ठीक है। तो दोस्तों ये वीडियो यहीं पे समाप्त होती है और मैं आशा करता हूँ कि आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, ठीक है। और जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया है कि इस वीडियो का अगर आपको पीडीएफ फॉर्मेट चाहिए तो उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहाँ से चाहो तो डाउनलोड करके अपने फ्यूचर रेफरेंस के लिए रख सकते हो। और साथ ही साथ आपको व्हाट्सएप के भी ग्रुप में मिल जाएगा और मेरा टेलीग्राम के भी ग्रुप में मिल जाएगा, ठीक है। तो एट लास्ट दोस्तों, thank you so much for watching a video and best of luck for your future.